किसी कारणर्ट से जिदी आपको कलच की तार बदलने जूर्ट पड़ती है तो ये हमारा प्याजो का औरिजिल पार्ट है यहां पे लिखा हुआ है कलच केबल पैकेट को पाड़िए तार को भार निका लिए सलेटी रंग में इतार है ये हिस्सा कलच की तरफ जाएगा जो ये नॉप दिया गया है और ये हिस्सा आपके कलच लिवर पे यारि की हंडल बार पे जाएगा क्लच केबल बदलने के लिए आपको तीन टूर जुन पड़ेगी टेप 10 का स्पैनल आप ओपन यारिंग दोन ले सकते हैं और प्लस का स्टू ड्राइब इंजन के इस हिस्से में क्लच केबल यहां पे लगी है ये देखिए क्लच केबल है ये क्लच लिवर है इसको खोलने क के लिए इस स्क्रू को आप लूज कीजिए यह बिल्कुल इतना असान है जैसे कि मोटर साइकल दोपईया वहन में होता है लूज करने के बाद इसको ये गाड़ी का इंजन है और यहां पर क्लच केबल दी गई है जो की हमें गेर बदलने में मदद करती है किसी कारण वश ये केबल बदलनी पड़ती है तो बहुत असान है ये हमारा लीवर है इस लीवर के साथ इस स्क्रू के दोरा इस केबल को बांदा गया है इसको पीछे कीच कर केबल को यहां लाइए नई केबल लीजिए और इनको यहां पर लाकर इस टेप के द्वारा बांद दीजिए क्लच केवल बदलने के लिए इस क्लच लिवर पे हमारी क्लच केवल है इसको बदलने के लिए सबसे पहले वापस स्टेरिंग के कवर को खोलिए और इस पेच्छे सी मद्द से और यह आपका कवर अब दसका स्पैनर लीजिए और यह स्क्रूड्राइवर को आपने इसे पर फड़आना है और यह 10 खासर मेल लेकर इसंक नट पर वाक करना है लॉक करने के बाद इसको मजबूती से पगड़े और इसको उल्टा घुमाना शुरू कीजिए लूज होने के बाद इस स्क्रू को बाहर निकाल लिए ध्यान पूरक और इनको समाल कर डेश वोड़ रखिए अब आपका जो लीवर है यहां से बाहर आ गया है जब आप स्क्रू निकाल लेंगे तो इसके अंदर ध्यान रखिएगा आपको यह वाशर और एक यह डॉवल मिलती है इसका काम इस लीवर में प्ले को रोकना है तो ध्यान दिखीगा यह गुमना हो जाए इसे समाल कर डैश पूर्ट में रख दीजिए अब आपका यह लीवर भार आ चुका है यहां से इस लीवर में से केबल इसको थोड़ा सा घुमाईए और इस खांचे में से केबल को बाहर निकाल लीजिए देख सकते हैं क्लच केबल अब फ्री है इसको निकालने के लिए गेर लीवर को आप थर्ड या फूर्थ के लिए ताकि थोड़ा सा यहां पर जगह मिले उसके बाद इस केबल को ऐसे पगड़के इसको पीछे की तर निकाल लीजिए और यह आपका जटके से केबल बाहर आ गया है कि केबल अब फ्री हो चुकी है इसको बद देने के लिए आपने इस केबल को यहां से खीचना है इसके पीछे नया तार बंदा हुआ है टेप के साथ वह जब आप से खीचेंगे तो वह नया तार भी सांथ में इसके यहां तक आ जाएगा लेकिन ध्यान रखना है कि यह इस ब बंदी भी थी इस टेप को यहां से खीचने के बाद से यहां से खटा दीजिए और पुरानी तार को आप इससे फ्री कर दीजिए नई तार यहां चुकी है हमने इसके निदर से निकाल के इसको लेका है जैसे पहले बताए था अब वापस स्टेरिंग को हलका सा ऐसे घुमा आप यहां अब यहां चुँए ब्रैकेट दिखाई देर है इसके अंदर इस तार को पीछे लिया के इसमें ऐसे बठाके और इसको यह इस प्रकार लॉक कर दिजिए यह अब आपकी तार इस खांचे में आ चुकी है अगला स्टेप लिवर लेना है लिवर में इस खांचे के अंदर से आपको तार को बिठाते हुए इसके एवल अपनी जगा पे बैठ चुका है लॉक में लिवर की इसको पीछे डालिए औ इस डॉवल फिन को ना मत भूलिए इसको लगाईं हे सर् delic लगाते हुए इसको इसके सांथ कि वास्षर डॉवल पिन और इसके और एक यह वास्षर लाकान आए और एक वास्षर्स नीचे की तरव लिगाते हुए यह वाशर और डावल लगाते हैं इसको इसमें बिठाके इस क्रू से लॉक कर दीजिए अब जो क्लच लिवर पे जो इंजिन पे है उस पे असेंबल करने के लिए तार का यह हिस्टा लीजिए एक कारवेटर है इसके नीचे से इसका रूट है तार को निकालिए निकालते में यह क्लच लिवर के इस ब्रैकेट में इसे होल्डिंग लॉक में लाइए और इसको यहां पर बिठाके इसे लॉक कर दीजिए इस प्रकार यह लॉक हो जाएगा यह हो चुका है अब आपको केबल को इस लिवर में लॉक करना है उसके लिए यह स्क्रू और यह ड लिवर में इसको बिठाना है अब एक हाथ की मदद से क्लच केबल को हमने यहां पर लॉक कर दिया है और उसके बाद पिन में भी इसको डाल दिया है अब देख सकते हैं पिन के अंदर यह ऐसे ट्रैवल कर रहा है इसका मतलब यह जब हम इसको स्क्रू को लगाएंगे तो य इसके लिए आप इसको दबाईए और एक हाथ से इसके उपर चोड़ी चढ़ा कर इसे टाइट करते जाएगे तो को उतना ही टाइट करना है जिससे की क्लच के लिवर में मामूली सी चाल रहे प्ले रहे यदि आप इसे अधिक टाइट करेंगे तो आपका क्लच हाड़ हो और यह इतना थोड़ा सा यह फ्री रहना चाहिए यह यहां पर बिल्कुल ठीक है इसको यहां पर लॉक करके छोड़ दीजिए इस प्रकार आपकी क्लच केबल रिप्लेस हो गई है क्लच केबल बदल चुकी है क्लच लिवर काम कर रहा है अब आपको डैश्पूर्ड का कवर लगाना है ध्यान रखी का दुबारा यह जो लॉक्स है यह अपनी जगह पर बैठें प्रॉपर तरीके से यहां बिठाके इन्हें कि अपनी जगह पर आ गए है प्लस का स्क्रू ड्रैवर लीजिए और इनको अपनी जगह पर दोनों स्क्रू को अच्छे से टाइट कर दीजिए कि अपने चुछ ड्रैवर यहझा लीजिए kidding आपनी जगह रखी जगचे बिदिए टीजिए बादिया लीजिए कि आपनी जगह का नहीं है कि लुटे वीजिए